आईपीएल इतिहास के सबसे महंगे खिलाड़ी बने मिचेल स्टार्क को किस टीम ने खरीदा? A Sunrisers Hyderabad, B KKR, C Mumbai Indians, D Chennai Super Kings. Answer KKR. Explanation. Australia के मिचेल स्टार्क को केकेआर ने 24.75 करोड़ में खरीदा, जो अभी तक के सबसे महंगे खिलाड़ी है। वहीं ऑस्ट्रेलिया के कप्तान पैट कमिंस को सनराइजर्स हैदराबाद ने 20.5 करोड़ रुपये में खरीदा। कमिंस आईपीएल इतिहास में दूसरे सबसे महंगे बिकने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स में किस राज्य ने सर्वाधिक पदक हासिल किया? A Punjab, B Maharashtra, C Haryana, D Uttar Pradesh. Answer Haryana. Explanation. पहली बार आयोजित किए गए खेलो इंडिया पैरा गेम्स KIPG में हरियाणा ने 40 स्वर्ण, उनतालीस रजत और 26 कांस्य सहित सर्वाधिक 105 पदक हासिल कर पदक तालिका में टॉप पर रहा। खेलो इंडिया पैरा गेम्स की शुरुआत 10 दिसंबर को नई दिल्ली में की गई थी। उत्तर प्रदेश बासठ पदकों के साथ दूसरे स्थान पर, जबकि तमिलनाडु बयालीस पदकों के साथ तीसरे स्थान पर रहा। किसे छत्तीसगढ़ राज्य विधानसभा का अध्यक्ष चुना गया है? A Bhupesh Baghel, B रमन सिंह, C Shatrughan Sinha, D Ashok Gehlot. Answer Raman Singh. Explanation. Chhattisgarh के पूर्व मुख्यमंत्री रमन सिंह को सर्वसम्मति से छत्तीसगढ़ विधानसभा का अध्यक्ष चुना गया है। मुख्यमंत्री विष्णु देव साय ने पूर्व सीएम रमन सिंह को स्पीकर चुने जाने का प्रस्ताव रखा। इस प्रस्ताव का डिप्टी सीएम अरुण साव और कांग्रेस नेता भूपेश बघेल ने समर्थन किया। उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में कितने साइबर अपराध पुलिस स्टेशन खोलने को मंजूरी दी है? ए पचहत्तर, बी सड़सठ, सी सत्तावन, डी सैंतालीस। आंसर 57। एक्सप्लेनेशन। उत्तर प्रदेश की सरकार ने राज्य में सत्तावन साइबर अपराध पुलिस स्टेशन खोलने को मंजूरी दे दी। संसदीय कार्य मंत्री सुरेश खन्ना ने बताया कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में इस संबंध में निर्णय लिया गया। सरकार ने गाजियाबाद, रायबरेली, सीतापुर, कानपुर देहात, इटावा और रामपुर समेत राज्य के सत्तावन जिलों में साइबर क्राइम पुलिस स्टेशन स्थापित करने को मंजूरी दे दी है।
हाल ही में fast attack craft INS तारामोगली को किस नौसेना डॉकयार्ड पर कमीशन किया गया है? A Visakhapatnam dockyard, B Goa shipyard limited, C Mazagon shipyard limited, D Hindustan shipyard. Answer Visakhapatnam dockyard. Explanation. भारतीय नौसेना ने विशाखापत्तनम स्थित नौसेना डॉकयार्ड में आयोजित एक कार्यक्रम के तहत fast attack craft INS तारामोगली को कमीशन किया गया है। INS तारामोगली एक तेज गति से हमला करने वाला जलपोत है। इसका नाम अंडमान समूह के एक द्वीप के नाम पर रखा गया है।
मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2023 से कितने लोगों को सम्मानित किया जाएगा? ए दो, बी तीन, सी चार, डी पाँच। आंसर दो। एक्सप्लेनेशन। युवा कार्यक्रम एवं खेल मंत्रालय ने राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2023 की घोषणा कर दी है। ये अवार्ड 9 जनवरी 2024 को राष्ट्रपति भवन में भारत के राष्ट्रपति द्वारा प्रदान किए जाएंगे। इस बार मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड बैडमिंटन खिलाड़ी चिराग चंद्रशेखर शेट्टी और रनकी रेड्डी सात्विक साई राज को प्रदान किए जाएंगे। वहीं इस बार 26 खिलाड़ियों को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा।
हाल ही में भारत ने किस क्षेत्र में अपने पहले शीतकालीन वैज्ञानिक अभियान की शुरुआत की है? ए अंटार्कटिका क्षेत्र, बी अटलांटिक क्षेत्र, सी आर्कटिक क्षेत्र, डी प्रशांत क्षेत्र। आंसर आर्कटिक क्षेत्र। एक्सप्लेनेशन। केंद्रीय मंत्री किरेन रिजिजू ने आर्कटिक क्षेत्र के लिए भारत के पहले शीतकालीन वैज्ञानिक अभियान को हरी झंडी दिखाई। रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट आर्कटिक क्षेत्र में पहले शीतकालीन भारतीय अभियान में भाग लेगा। साल 2008 से भारत आर्कटिक में हिमाद्री नामक एक अनुसंधान केंद्र संचालित करता है, जो ज्यादातर गर्मियों अप्रैल से अक्टूबर के दौरान संचालित होता है। किसे हाल ही में भूटान के प्रतिष्ठित national order of merit gold medal से सम्मानित किया गया? A Poonam Khetrapal Singh, B Mamata Banerjee, C S Jaishankar, D Jaya Bachchan. Answer Poonam Khetrapal Singh. Explanation. WHO दक्षिण पूर्व एशिया की क्षेत्रीय निदेशक पूनम खेत्रपाल सिंह को विशिष्ट सेवाओं के लिए भूटान के प्रतिष्ठित national order of merit gold medal से सम्मानित किया गया है। पूनम पंजाब कैडर की सेवानिवृत्त आईएएस अधिकारी है। भूटान किंग जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक ने भूटान के 116वें राष्ट्रीय दिवस समारोह में उन्हें सम्मानित किया।
हाल ही में किस राज्य सरकार ने डोरस्टेप सेवाओं के लिए मान सरकार तुहाडे द्वार योजना की शुरुआत की? A Rajasthan, B Punjab, C Uttar Pradesh, D Haryana. Answer Punjab. Explanation. Punjab राज्य सरकार ने डोरस्टेप सेवाओं के लिए मान सरकार तुहाडे द्वार योजना की शुरुआत की है। इस योजना के अंतर्गत प्रदेश भर में करीब 4000 ऑपरेटर्स की भर्ती की गई है। इस योजना के तहत पंजाब की जनता को 43 प्रकार की सरकारी सेवाओं का लाभ घर बैठे मिलेगा। हाल ही में किसने ऑटोनॉमस फ्लाइंग विंग टेक्नोलॉजी demonstrator का उड़ान परीक्षण किया है? A D G C A, B ISRO, C D R D O, D B A R C. Answer D R D O. Explanation. D R D O ने ऑटोनॉमस फ्लाइंग विंग टेक्नोलॉजी demonstrator का उड़ान परीक्षण किया है। यह एक स्वदेशी हाई स्पीड फ्लाइंग विंग मानव रहित हवाई वाहन है। यह उड़ान परीक्षण कर्नाटक के चित्रदुर्ग के एरोनॉटिकल टेस्ट रेंज से आयोजित किया गया था। इसके साथ ही भारत उन चुनिंदा देशों में से एक बन गया है जो फ्लाइंग विंग तकनीक में दक्ष हो गए हैं।
किस क्रिकेट खिलाड़ी को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा? A Suryakumar Yadav, B Shubman Gill, C Rohit Sharma, D Mohammed Shami. Answer Mohammed Shami. Explanation one day विश्व कप 2023 में शानदार प्रदर्शन करने के लिए मोहम्मद शमी को देश के प्रतिष्ठित खेल पुरस्कार अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। शमी सहित 26 खिलाड़ियों को अर्जुन अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। यह अवार्ड अगले वर्ष 9 जनवरी को राष्ट्रपति भवन में एक विशेष रूप से आयोजित समारोह में राष्ट्रपति के हाथों प्रदान किए जाएंगे। पीएम विश्वकर्मा योजना के लिए कितने करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं? ए तेरह हजार करोड़, बी बारह हजार करोड़, सी दस हजार करोड़, डी नौ हजार करोड़। आंसर तेरह हजार करोड़। एक्सप्लेनेशन वित्त वर्ष 2023-2024 से 2027 से 28 तक के लिए सरकार ने पीएम विश्वकर्मा योजना के लिए तेरह हजार करोड़ रुपये आवंटित किए हैं। पीएम विश्वकर्मा योजना एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है जो कि 17 सितंबर 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के तिहत्तरवें जन्मदिन के अवसर पर शुरू की गई थी।
किसे हाल ही में भारतीय कुश्ती महासंघ का अध्यक्ष चुना गया? A Brijbhushan Sharan Singh, B Bajrang Punia, C Anita Sheoran, D Sanjay Singh. Answer Sanjay Singh. Explanation Sanjay Singh को भारतीय कुश्ती महासंघ का अगला अध्यक्ष चुना गया। सिंह को डब्ल्यूएफआई चुनावों में 40 वोट मिले जबकि उनकी प्रतिद्वंद्वी अनीता श्योराण को केवल सात वोट मिले। यूपी कुश्ती संघ के उपाध्यक्ष संजय सिंह का राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस से गहरा नाता है और वह वाराणसी के रहने वाले हैं। भारतीय कुश्ती महासंघ भारत में कुश्ती का शासी निकाय है।
एक वर्ष में 100 मिलियन यात्रियों को यात्रा कराने वाली पहली भारतीय एयरलाइन कौन बनी है? A Vistara, B Air India, C IndiGo, D SpiceJet. Answer IndiGo. Explanation भारतीय एयरलाइन इंडिगो एक वर्ष में 100 मिलियन यात्रियों को ले जाने वाली पहली भारतीय एयरलाइन बन गई है। इंडिगो साल 2023 में 100 मिलियन यात्रियों को लाने ले जाने के बाद भारत की सबसे बड़ी एयरलाइन बन गई है। इंडिगो ने पिछले छह महीने में 20 नए इंटरनेशनल रूट पर अपनी उड़ान शुरू की है।
अंतर्राष्ट्रीय मानव एकजुटता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? ए 18 दिसंबर, बी 19 दिसंबर, सी 20 दिसंबर, डी 21 दिसंबर। आंसर 20 दिसंबर। एक्सप्लेनेशन अंतर्राष्ट्रीय मानव एकजुटता दिवस इंटरनेशनल ह्यूमन सॉलिडारिटी डे प्रतिवर्ष 20 दिसंबर को मनाया जाता है। इस दिवस पर लोग गरीबी, भूखमरी और बीमारियों को खत्म करने के तरीकों को अपनाने का संकल्प लेते हैं। 20 दिसंबर 2002 को यूएन ने विश्व एकजुटता कोष की स्थापना की थी। किसे हाल ही में FIH player of the year award से सम्मानित किया गया? A Ayana McLean, B Hardik Singh, C Amanpreet Singh, D Balbir Singh. Answer Hardik Singh. Explanation अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ एफआईएच ने घोषणा की कि भारत के हार्दिक सिंह और सविता ने 2023 FIH player of the year और FIH goalkeeper of the year का अवार्ड जीता। साल 2021 और 2022 में जीतने के बाद ये सविता का लगातार तीसरा एफआईएच महिला goalkeeper of the year award है।
खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? A Haryana, B Rajasthan, C Tamil Nadu, D Uttar Pradesh. Answer Tamil Nadu. Explanation. केंद्रीय युवा कार्यक्रम खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर चेन्नई में खेलो इंडिया यूथ गेम्स के आधिकारिक लोगो, जर्सी, शुभंकर और थीम गीत को लॉन्च किया। खेलो इंडिया यूथ गेम्स का छठा संस्करण आगामी वर्ष में 19 से 31 जनवरी तक निर्धारित है। आगामी संस्करण तमिलनाडु के चार शहरों चेन्नई, त्रिची, मदुरै और कोयम्बटूर में होगा। युवा खेलों के पिछले पांच संस्करण दिल्ली, पुणे, गुवाहाटी, पंचकुला और भोपाल में आयोजित किए गए थे।
किस केंद्रीय मंत्री ने दो दिवसीय जनजातीय केंद्रित कार्यक्रम आदि व्याख्यान का उद्घाटन किया? A Arjun Munda, B Smriti Irani, C Anurag Thakur, D Nirmala Sitharaman. Answer Arjun Munda. Explanation. केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा ने नई दिल्ली में दो दिवसीय जनजातीय केंद्रित कार्यक्रम आदि व्याख्यान का उद्घाटन किया। कार्यक्रम का आयोजन राष्ट्रीय जनजातीय अनुसंधान संस्थान एनटीआरआई द्वारा किया गया है, जिसका उद्देश्य जनजातीय परंपराओं और संस्कृति की जटिलताओं की गहरी समझ और उनके अस्तित्व की चुनौतियों का पता लगाना है।
भारतीय रेलवे के किस जोन ने महिला यात्रियों की सुरक्षा के लिए सेफ्टी पैनिक बटन सुविधा लॉन्च की है? ए मध्य रेलवे, बी पूर्व रेलवे, सी उत्तर पूर्व सीमांत रेलवे, डी पूर्वी तट रेलवे। आंसर मध्य रेलवे। एक्सप्लेनेशन। मध्य रेलवे ने महिला यात्रियों की सुरक्षा के लिए पैनिक बटन प्रणाली शुरू की है। लाल पुश बटन के रूप में डिजाइन किया गया पैनिक बटन सुरक्षा सुविधा के रूप में लोकल ट्रेनों में चार महिला कोचों में से प्रत्येक के अंदर स्थापित किया गया है।
विश्व स्वास्थ्य संगठन की रिपोर्ट के अनुसार वर्तमान में कौन सा देश 10 लाख से अधिक बच्चों के बीच गंभीर कुपोषण का सामना कर रहा है? A Yemen, B फिलिस्तीन, C Syria, D Afghanistan. Answer Afghanistan. Explanation. WHO के अनुसार अफगानिस्तान गंभीर बाल कुपोषण संकट का सामना कर रहा है, जिससे 10 लाख से अधिक बच्चे प्रभावित हैं और बढ़ते संकट से निपटने के लिए तत्काल अंतर्राष्ट्रीय सहायता और फंडिंग का आग्रह किया गया है।
विश्व स्वास्थ्य संगठन ने सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा निर्मित दूसरे मलेरिया वैक्सीन को प्री क्वालिफाइड कर दिया। वैक्सीन का नाम क्या है? A F N शून्य चार वैक्सीन, बी आर इक्कीस वैक्सीन, सी बी इक्कीस वैक्सीन, डी ए एस शून्य एक वैक्सीन। आंसर आर इक्कीस वैक्सीन। एक्सप्लेनेशन। विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO ने मलेरिया के लिए प्री क्वालिफाइड टीकों की अपनी सूची में आर इक्कीस मैट्रिक्स एम मलेरिया वैक्सीन को शामिल किया है। इस वैक्सीन को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी द्वारा विकसित और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा निर्मित किया गया है।
अक्टूबर 2023 में WHO ने बच्चों में मलेरिया की रोकथाम के लिए इसके इस्तेमाल की सिफारिश की थी।
कौन सा देश 2027 से लोहा, स्टील, एल्यूमिनियम, सिरेमिक और सीमेंट पर कार्बन बॉर्डर टैक्स लागू करेगा? A United Kingdom, B Canada, C Japan, D France. Answer United Kingdom. Explanation: United Kingdom 2027 से लोहे पर कार्बन बॉर्डर टैक्स लागू करेगा। यूरोपीय संघ के बाद यूनाइटेड किंगडम सरकार ने 2027 से लोहा, स्टील, एल्यूमिनियम, सिरेमिक और सीमेंट पर कार्बन बॉर्डर टैक्स लागू करने का फैसला किया है। इससे यूके उद्योग को डिकार्बोनाइजेशन में निवेश करने का विश्वास मिलेगा। हाल ही में कैंपेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के आई टर्मिनल दो टी दो को दुनिया के सबसे खूबसूरत हवाई अड्डों में से एक के रूप में मान्यता दी गई है। ये कहाँ स्थित है? A Ahmedabad, B Chennai, C Lucknow, D Bengaluru. Answer Bengaluru. Explanation: Bengaluru के कैंपेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के आई टर्मिनल दो टी दो को दुनिया के सबसे खूबसूरत हवाई अड्डों में से एक के रूप में मान्यता दी गई है। इसे यूनेस्को के प्रिक्स वर्सेल्स द्वारा इंटीरियर के लिए विश्व विशेष पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। यह यूनेस्को से ऐसी मान्यता प्राप्त करने वाला एकमात्र भारतीय हवाई अड्डा बन गया है। प्रिक्स वर्सेल्स पुरस्कार वैश्विक स्तर पर वास्तुकला और डिजाइन के क्षेत्र में उत्कृष्ट उपलब्धियों का सम्मान करने के लिए दिए जाते हैं।
ओलंपिक कांस्य पदक विजेता का नाम बताएं जिसने 21 दिसंबर को नई दिल्ली में कुश्ती से संन्यास की घोषणा की है। A Vinesh Phogat, B Sakshi Malik, C Bajrang Punia, D Babita Kumari. Answer Sakshi Malik. Explanation: Olympic कांस्य पदक विजेता साक्षी मलिक ने 21 दिसंबर को नई दिल्ली में कुश्ती से संन्यास की घोषणा की। साक्षी ने रियो 2016 ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया और अपने ओलंपिक डेब्यू में ही कांस्य पदक जीता। ये किसी महिला पहलवान द्वारा जीता गया भारत का पहला ओलंपिक पदक था। साक्षी मलिक ने आखिरी बार 2022 में बर्मिंघम कॉमनवेल्थ गेम्स में महिलाओं के बासठ किलोग्राम वर्ग में हिस्सा लिया था और स्वर्ण पदक जीता था, लेकिन उसके बाद से उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में भाग नहीं लिया है।
निम्नलिखित में से किसे प्रतिष्ठित राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2023 प्राप्त हुआ? A Havells, B Bajaj, C Polycab, D Crompton. Answer Crompton. Explanation: Crompton को प्रतिष्ठित राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2023 मिला। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने Crompton Greaves Consumer Electricals Limited CGCEL को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2023 प्रदान किया। क्रॉम्पटन को यह उपलब्धि उसके स्टोरेज वाटर हीटर के लिए वर्ष 2023 के सबसे अधिक ऊर्जा कुशल उपकरण की श्रेणी में मिली। ये पुरस्कार ऊर्जा कुशल नवाचारों के प्रति क्रॉम्पटन की प्रतिबद्धता को दर्शाता है।
एक जनवरी 2024 से किस राज्य में mission investigation at 75 days launch किया जाएगा? A Haryana, B Bihar, C Uttar Pradesh, D Paschim Bengal. Answer Bihar. Explanation: Bihar police ने 1 जनवरी 2024 से mission investigation at 75 days launch करने जा रही है।
जिसका उद्देश्य एफआईआर दर्ज होने के 75 दिनों के भीतर मामलों की जांच पूरी करना है। विशिष्ट मामलों को छोड़कर सभी मामलों में जांच, जिसमें आरोप पत्र दाखिल करना भी शामिल है, एफआईआर दर्ज होने के 75 दिनों के भीतर पूरी कर ली जाएगी।
अगला प्रश्न, कृषक उपहार योजना के तहत किस राज्य में किसानों को ट्रैक्टर उपहार में दिया गया? A Haryana, B Uttarakhand, C Uttar Pradesh, D Rajasthan. Answer Uttar Pradesh. Explanation Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की जयंती के अवसर पर राज्य के इक्यावन किसानों को राजधानी लखनऊ में ट्रैक्टर उपहार में दिए। ट्रैक्टर कृषक उपहार योजना के तहत दिए गए थे, जिसका उद्देश्य राज्य में किसानों की सहायता करना था।
अगला प्रश्न, हाल में किस भाला फेंक खिलाड़ी ने प्रतिष्ठित सर्वश्रेष्ठ पुरुष का पुरस्कार जीता है? A Sumit Tyagi, B Sumit Antil, C Sumit Singh, D Sumit Tripathi. Answer Sumit Antil. Explanation विश्व चैंपियन और साल 2020 के पैरालंपिक खेलों के स्वर्ण पदक विजेता भाला फेंक खिलाड़ी सुमित अंतिल ने प्रतिष्ठित सर्वश्रेष्ठ पुरुष का पुरस्कार जीता। अगला प्रश्न, ultimate kho kho league season दो किस राज्य में होने वाला है? A Gujarat, B Maharashtra, C Assam, D Orissa. Answer Orissa. Explanation ultimate kho kho UKK का 2023-2024 सीजन टूर्नामेंट का आगामी दूसरा संस्करण है, जो 24 दिसंबर से 13 जनवरी 2024 तक कटक, ओडिशा में आयोजित किया जाएगा। इसमें छह टीमें 34 मैच खेलेंगी। इसका फाइनल 13 जनवरी 2024 को ओडिशा के शहर कटक के जवाहरलाल नेहरू इंडोर स्टेडियम में खेला जाएगा। अगला प्रश्न।
अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ आईटीटीएफ फाउंडेशन के गवर्निंग बोर्ड सदस्य के रूप में शामिल होने वाले पहले भारतीय कौन हैं? A Gopichand P, B Prakash Padukone, C Vita Dani, D Petra Sörling. Answer Vita Dani. Explanation खेल परोपकारी और उद्यमी वीटा दानी अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ आईटीटीएफ फाउंडेशन में गवर्निंग बोर्ड सदस्य के रूप में शामिल होने वाली पहली भारतीय बनी। इसकी आधिकारिक घोषणा बुधवार को की गई। अल्टीमेट टेबल टेनिस के अध्यक्ष के रूप में वह खेल के परिदृश्य को नया आकार दे रही हैं, समाज के सभी वर्गों तक पहुंच सुनिश्चित कर रही हैं और भारत के 25 राज्यों में कई टूर्नामेंटों का आयोजन कर रही हैं। किस देश ने पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगठन ओपेक से बाहर निकलने का फैसला लिया है? ए इराक, बी रूस, C Angola, D Iran. Answer Angola. Explanation दक्षिणी पश्चिमी अफ्रीकी देश अंगोला ने 1 जनवरी 2024 से पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगठन ओपेक से बाहर निकलने का फैसला लिया है। अंगोला 2007 में ओपेक का सदस्य बना था। इससे पहले 2020 में इक्वाडोर और 2019 में कतर इस संगठन से बाहर निकल चुके हैं। ओपेक एक स्थायी पेट्रोलियम निर्यातक देशों का संगठन है। इसकी स्थापना 1960 में बगदाद में की गई थी।
इसका मुख्यालय वियना, ऑस्ट्रिया में है।
अगला प्रश्न, राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में महिला एकल का खिताब किसने जीता? A Tanvi Sharma, B Asha Sinha, C Aditi Parekh, D Anmol Kharb. Answer Anmol Kharb. Explanation, Guwahati में आयोजित राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में महिला एकल का खिताब अनमोल खरब ने जीता। पुरुष एकल का खिताब गैर वरीयता प्राप्त चिराग सेन ने चौथी वरीयता प्राप्त थारू एम को हराकर जीता। प्रिया देवी कोंजेंगबम और श्रुति मिश्रा ने महिला युगल का खिताब जीता। अगला प्रश्न,
चेन्नई ग्रैंड मास्टर्स 2023 का खिताब किसने जीता? A Vidit Gujrathi, B Arjun Erigaisi, C Dommaraju Gukesh, D R Praggnanandhaa. Answer Dommaraju Gukesh. Explanation, Chennai grand masters 2023 का खिताब डोम्माराजू गुकेश ने जीता। इस टूर्नामेंट में अर्जुन एरिगैसी ने दूसरा स्थान हासिल किया। अर्जुन और गुकेश दोनों ने प्रतियोगिता को सात में से चार दशमलव पाँच अंक हासिल किए। गुकेश ने टाई ब्रेक पर यह टूर्नामेंट जीता। इससे पहले आर प्रज्ञानंद ने इस साल बाकू, अजरबैजान में आयोजित फाइड विश्व कप 2023 में दूसरे स्थान पर रहकर कैंडिडेट्स के लिए क्वालिफाई किया था। अगला प्रश्न,
भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? ए 24 दिसंबर, बी 31 अक्टूबर, सी 24 जनवरी, डी 15 मार्च। आंसर 24 दिसंबर। एक्सप्लेनेशन, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 की वर्षगांठ का प्रतीक है। इस अधिनियम को भारतीय उपभोक्ता आंदोलन में एक ऐतिहासिक उपलब्धि माना जाता है, क्योंकि यह उपभोक्ताओं को अनुचित व्यापार प्रथाओं, दोषपूर्ण वस्तुओं और लापरवाह सेवाओं से बचाता है। अगला प्रश्न, भारतीय कुश्ती महासंघ डब्ल्यूएफआई को खेल मंत्रालय द्वारा निलंबित क्यों किया गया? ए फंडिंग की कमी, बी एकाधिक उल्लंघन, सी एथलीट डोपिंग मुद्दे, डी प्रशासनिक दक्षता। आंसर एकाधिक उल्लंघन। एक्सप्लेनेशन, खेल मंत्रालय ने रविवार को भारतीय कुश्ती महासंघ डब्ल्यूएफआई को अगले आदेश तक निलंबित कर दिया, क्योंकि नवनिर्वाचित संस्था ने पहलवानों को तैयारी के लिए पर्याप्त समय दिए बिना अंडर 15 और अंडर 20 राष्ट्रीय चैंपियनशिप के आयोजन की जल्दबाजी में घोषणा की थी।
भारत के पहले एआई सिटी के रूप में किस शहर को विकसित किया जा रहा है? A Lucknow, B Jaipur, C Kolkata, D Chennai. Answer Lucknow. Explanation, नवाबों का शहर के नाम से मशहूर लखनऊ शहर को भारत के पहले एआई सिटी के रूप में विकसित किया जाएगा। नोएडा पहले से ही IT के केंद्र के रूप में उभरा है। इसी की तर्ज पर अब लखनऊ जैसे टियर टू शहरों का भी विकास IT hub के रूप में किया जा रहा है। अगला प्रश्न,
विश्व टेस्ट चैंपियनशिप में सर्वाधिक रन बनाने वाले भारतीय बल्लेबाज कौन बने हैं? A Virat Kohli, B Rohit Sharma, C Ajinkya Rahane, D K L Rahul. Answer Virat Kohli. Explanation, Virat Kohli ने विश्व टेस्ट चैंपियनशिप डब्ल्यूटीसी में सर्वाधिक रन बनाने वाले भारतीय बल्लेबाज बन गए हैं।
दक्षिण अफ्रीका क्रिकेट टीम के खिलाफ जारी टेस्ट सीरीज के पहले मैच में उन्होंने भारतीय कप्तान रोहित शर्मा को पीछे छोड़ा। रोहित ने अब तक डब्ल्यूटीसी में 26 टेस्ट की 42 पारियों में दो हज़ार सत्तानवे रन बनाए हैं। विराट अभी तक 35 टेस्ट मैचों की सत्तावन पारियों में 2101 रन बनाए हैं। अगला प्रश्न।
केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस राज्य में गंगा नदी पर 4.56 किलोमीटर लंबे नए पुल के निर्माण को मंजूरी दी है? A Bihar, B Uttar Pradesh, C Uttarakhand, D Paschim Bengal. Answer Bihar. Explanation. केंद्रीय मंत्रिमंडल ने बिहार में दीघा और सोनपुर को जोड़ने के लिए गंगा नदी पर 4.56 किलोमीटर लंबे छह लेन वाले नए पुल के निर्माण को मंजूरी दे दी। इस प्रोजेक्ट की कुल लागत तीन हज़ार चौंसठ दशमलव चार पाँच करोड़ रुपये अनुमानित है। इसके निर्माण से राज्य में यातायात तेज और आसान हो जाएगा। अगला प्रश्न।
हाल ही में भारतीय नौसेना में किस स्टील्थ गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर को शामिल किया गया? A INS Kavaratti, B INS Dhwaj, C INS Chakra, D INS Imphal. Answer INS Imphal. Explanation. भारतीय नौसेना में हाल ही में latest stealth guided missile destroyer Imphal को शामिल किया गया है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की मौजूदगी में इसे नौसेना में शामिल किया गया। आईएनएस इम्फाल पहला वॉरशिप है जिसका नाम उत्तर पूर्व के एक शहर के नाम पर रखा गया है। इसका डिजाइन युद्धपोत डिजाइन ब्यूरो द्वारा तैयार किया गया है और इसका निर्माण मझगांव डॉक लिमिटेड, मुंबई ने किया है। अगला प्रश्न।
सुशासन दिवस पर किसकी जयंती मनाई जाती है? A Indira Gandhi, B Atal Bihari Vajpayee, C Jawaharlal Nehru, D Lal Bahadur Shastri. Answer Atal Bihari Vajpayee. Explanation. पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती के सम्मान में सुशासन दिवस जयंती मनाई जाती है। प्रत्येक वर्ष 25 दिसंबर को सुशासन दिवस मनाया जाता है।
संदिग्ध मानव तस्करी के आरोपों के लिए फ्रांस में हिरासत में ली गई चार्टर्ड उड़ान का गंतव्य क्या था? A Nicaragua, B Paris, C Dubai, D Mumbai. Answer Nicaragua. Explanation. France में मानव तस्करी के आरोप में उतारी गई फ्लाइट ने भारत वापसी के लिए उड़ान भर ली है। इस फ्लाइट ने दुबई से निकारागुआ के लिए उड़ान भरी थी। जब फ्लाइट फ्रांस में उतरी तो उसे जांच के लिए उड़ान भरने से रोक दिया गया था।
हम वीर बाल दिवस किस तिथि को मनाते हैं? ए तेरह अप्रैल, बी सात जून, सी छब्बीस जनवरी, डी छब्बीस दिसंबर। आंसर छब्बीस दिसंबर। एक्सप्लेनेशन। छब्बीस दिसंबर को भारत दो युवा सिख राजकुमारों बाबा जोरावर सिंह और फतेह सिंह के सम्मान में वीर बाल दिवस मनाता है। नाइन और सात साल की उम्र के इन बहादुर लड़कों ने अपने आस्था को धोखा देने के बजाय शहादत को चुना। अगला प्रश्न। हाल ही में किस राज्य में इंट्रा डिस्ट्रिक्ट हेलीकॉप्टर सर्विस का उद्घाटन किया गया?
A Haryana, B Assam, C Uttar Pradesh, D Bihar. Answer Uttar Pradesh. Explanation. Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आगरा के बटेश्वर से मथुरा के गोवर्धन तक राज्य की पहली इंट्रा डिस्ट्रिक्ट हेलीकॉप्टर सेवा का उद्घाटन किया। मुख्यमंत्री पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती मनाने के लिए बटेश्वर में थे। मुख्यमंत्री योगी दस हजार चार सौ इक्यावन दशमलव चार तीन लाख लागत की विभिन्न परियोजनाओं का शिलान्यास एवं लोकार्पण की किया। अगला प्रश्न, मुख्य सचिवों के तीसरे राष्ट्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता कौन करेगा? A Amit Shah, B Narendra Modi, C S Jaishankar, D Rajnath Singh. Answer Narendra Modi. Explanation. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 28 और 29 दिसंबर 2023 को दिल्ली में मुख्य सचिवों के तीसरे राष्ट्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता करेंगे। मुख्य सचिवों का पहला सम्मेलन जून 2022 में धर्मशाला में और दूसरा जनवरी 2023 में दिल्ली में आयोजित किया गया था। इस तीन दिवसीय राष्ट्रीय सम्मेलन का मुख्य फोकस ईज ऑफ लिविंग होगा। अगला प्रश्न, भारत में सबसे पहले किस देश से कच्चे तेल की खरीद के लिए रुपए में भुगतान किया? ए रूस, बी संयुक्त अरब अमीरात, सी सऊदी अरब, डी ईरान। आंसर संयुक्त अरब अमीरात। एक्सप्लेनेशन। दुनिया के तीसरे सबसे बड़े ऊर्जा उपभोक्ता भारत ने संयुक्त अरब अमीरात यूएई से खरीदे गए कच्चे तेल के लिए पहली बार रुपये में भुगतान किया है। वैश्विक स्तर पर स्थानीय मुद्रा को बढ़ावा देने के लिए यह भारत की ओर से उठाया गया एक ऐतिहासिक कदम है।
इंडियन रेलवे कॉन्फ्रेंस एसोसिएशन ने रेलवे स्टेशन अयोध्या जंक्शन का नाम बदलकर क्या रखा है? A Shriram junction, B Ramnagari, C Ayodhya Dham, D Ayodhyapuri. Answer Ayodhya Dham. Explanation. Indian railway conference association ने एक बयान जारी कर उत्तर प्रदेश स्थित रेलवे स्टेशन का नाम अयोध्या जंक्शन से बदलकर अयोध्या धाम करने की घोषणा की है। इस रेलवे स्टेशन का उद्घाटन 30 दिसंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे। वहीं पूर्व में आवंटित स्टेशन कोड AY को बरकरार रखा गया है। अगला प्रश्न,
किस राज्य में कार्बी युवा महोत्सव 2024 का आयोजन किया जाएगा? A Maharashtra, B Meghalaya, C Assam, D Gujarat. Answer Assam. Explanation. राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू 17 जनवरी को असम के कार्बी आंगलोंग जिले के तारालांगसो, दीफू में आयोजित होने वाले कार्बी युवा महोत्सव 2024 के स्वर्ण जयंती समारोह में भाग लेंगी। कार्बी युवा महोत्सव 2024 का स्वर्ण जयंती समारोह 12 से 19 जनवरी 2024 को आयोजित किया जाएगा। कार्बी युवा महोत्सव प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है और इसमें असम और देश के अन्य हिस्सों से हजारों कार्बी युवा भाग लेते हैं।
अगला प्रश्न।
यूजीसी ने किस डिग्री की मान्यता रद्द कर दी है? ए एमफिल डिग्री, बी स्नातक की डिग्री, सी स्नातकोत्तर diploma, D PhD degree. Answer MPhil degree. Explanation विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी ने एक अधिसूचना जारी कर छात्रों को एमफिल की डिग्री हासिल करने के प्रति आगाह किया है, क्योंकि यह अब मान्यता प्राप्त नहीं है। यूजीसी ने विश्वविद्यालयों को एमफिल कार्यक्रम की पेशकश करने से रोक दिया है और 2023-24 शैक्षणिक वर्ष के लिए प्रवेश की अनुमति नहीं है। अगला प्रश्न, केंद्रीय मंत्रिमंडल किस देश के साथ प्रवासन और आवाजाही समझौते को मंजूरी दी है? A Malaysia, B USA, C Japan, D Italy. Answer Italy. Explanation प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत सरकार और इटली सरकार के बीच हुए प्रवासन और आवाजाही समझौते को मंजूरी दे दी है। इस समझौते से लोगों के बीच परस्पर संपर्क में वृद्धि होगी और अनियमित प्रवासन से संबंधित मुद्दों को हल किए जाने में आसानी होगी। इस समझौते पर 2 नवंबर 2023 को दोनों देशों की ओर से हस्ताक्षर किए गए थे। अगला प्रश्न,
देसिया मुरपोकु द्रविड़ कड़गम डीएमडीके के संस्थापक कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया? A Vijayakanth, B Bonda Mani, C G Marimuthu, D इनमें से कोई नहीं। आंसर विजयकांत। एक्सप्लेनेशन अभिनेता से नेता बने और देसिया मुरपोकु द्रविड़ कड़गम डीएमडीके के संस्थापक विजयकांत का चेन्नई में निधन हो गया। वह इकहत्तर वर्ष के थे। 14 दिसंबर को डीएमडीके की बैठक के दौरान उनकी पत्नी वी प्रेमलता को पार्टी प्रमुख चुना गया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी उनके निधन पर शोक जताया और उन्हें तमिल फिल्म जगत का लीजेंड बताया।
हाल ही में भारत का पहला जायरोकॉप्टर एयर सफारी पर्यटन कहाँ शुरू होगा? A Kerala, B Uttarakhand, C Bihar, D Gujarat. Answer Uttarakhand. Explanation Uttarakhand ने एयर सफारी उत्तराखंड टूरिज्म को लॉन्च करके पर्यटन के क्षेत्र में एक नई पहल की है। इसमें टूरिस्ट एक सीट वाले जायरोकॉप्टर के जरिए हिमालय के लुभावने दृश्यों के साथ रोमांच का अनुभव कर सकेंगे। अगला प्रश्न,
हाल ही में भारत और कौन सा देश आईबीपी रूट विस्तार करने पर सहमत हुए हैं? A Bangladesh, B Bhutan, C Afghanistan, D Sri Lanka. Answer Bangladesh. Explanation Bharat सरकार और बांग्लादेश सरकार ने भारत बांग्लादेश प्रोटोकॉल आईबीपी रूट विस्तार करने और पश्चिम बंगाल में सफरदिगी को नया पोर्ट घोषित करने पर सहमति व्यक्त की। अगला प्रश्न, केंद्रीय कैबिनेट ने किस देश में हाल ही में भारत के महावाणिज्य दूतावास खोलने को मंजूरी दी? A Argentina, B France, C रूस, D New Zealand. Answer New Zealand. Explanation प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में कैबिनेट ने न्यूजीलैंड के ऑकलैंड में भारत का महावाणिज्य दूतावास खोलने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी। ऑकलैंड में भारत का महावाणिज्य दूतावास खुलने से भारत का और न्यूजीलैंड के रिश्तों में और मजबूती आएगी। इस वाणिज्य दूतावास के 12 महीने की समय सीमा के भीतर खोले जाने और पूरी तरह से चालू हो जाने की संभावना है। अगला प्रश्न,
आरबीआई स्थायी जमा सुविधा एसडीएफ का उपयोग क्यों कर रहा है?
ए. बैंकों के बीच तेजी से फंड ट्रांसफर की सुविधा के लिए। बी. तरलता को अवशोषित करने और मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के लिए। सी. वाणिज्यिक बैंकों को सरकारी प्रतिभूतियों में निवेश करने के लिए प्रोत्साहित करना। डी. वाणिज्यिक बैंकों को सरकारी प्रतिभूतियों से क्षतिपूर्ति देना। आंसर, तरलता को अवशोषित करने और मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के लिए। एक्सप्लेनेशन। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने 30 दिसंबर से प्रभावी रविवार और छुट्टियों सहित रात भर के आधार पर स्थायी जमा सुविधा एसडीएफ और सीमांत स्थायी सुविधा एमएसएफ के तहत तरलता सुविधाओं की उपलब्धता की घोषणा की है। नासा के उस मिशन का नाम क्या है जिसे गॉड ऑफ केओस क्षुद्रग्रह को रोकने के लिए दोबारा लॉन्च किया गया था? A Veritas, B Gemini, C OSIRIS APEX, D cross L P R P. Answer OSIRIS APEX. Explanation. NASA ने पृथ्वी से टकराने वाले गॉड ऑफ केओस एस्टेरॉइड को रोकने के लिए नया मिशन शुरू किया है। एस्टेरॉइड एपोफिस, जिसे गॉड ऑफ केओस या अराजकता के देवता भी कहा जाता है, 13 अप्रैल 2029 को पृथ्वी के करीब से उड़ान भरने की संभावना है और यह केवल 20,000 मील दूर स्थित होगा। नासा ने अंतरिक्ष यान ओसाइरिस एपेक्स को 2029 में क्षुद्रग्रह एपोफिस के बेहद करीब से उड़ान भरने का अध्ययन करने के लिए भेजा।